हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION के अंदर। जैसे कि आपको पता है कि मैंने बहुत सारे कोर्सेज आपको दिए हैं मल्टीपल टॉपिक्स के ऊपर, और आज की जो वीडियो होने वाली है आपने बैनर और टाइटल के ऊपर देख ही लिया होगा, ये उसी सीरीज का पार्ट है जो कि मैंने रिसेंटली लॉन्च करी थी, जिसके अंदर मैं रिएक्ट के जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं प्रैक्टिकल मैं वो बताता हूँ गाइस। तो मैंने वहां पे ज्यादा वीडियोस तो नहीं बनाई थी, जैसे कि आपको मेरे यहाँ चैनल पे दिख भी रहा होगा सेकंड नंबर की ये सीरीज, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाने के बाद में मैं थोड़ा शिफ्ट हो गया था अपने काम की तरफ, थोड़ा ऑफिस के काम में, तो बट अब मैं वहां से थोड़ा सा फ्री हुआ हूँ और अब मैं चीजें आपको लगातार देखने को मिलेंगी जितनी भी चीजें पेंडिंग थी अभी। तो ये मेरा चैनल है CODE4EDUCATION का, जैसे कि आप सब जानते हैं, आप में से बहुत सारे नए लोग होंगे वो नहीं जानते, उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ CODE4EDUCATION है ये। यहाँ पे बहुत सारी वीडियोस मैंने बना रखी हैं। इस वीडियोस को चेकआउट करने के लिए आपको प्लेलिस्ट पे जाना होगा। अगर आपको कॉलेज से कॉर्पोरेट में कैसे आना है उसका नॉलेज चाहिए, किस कौन सी डिग्री इंपॉर्टेंट है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, तो इस प्लेलिस्ट को ध्यान रखें। अगर आपको रिएक्ट सीखनी है और सीख चुके हैं, इंटरव्यू क्रैक करना है, तो आपको ये प्लेलिस्ट मिलेगी। बाकी एब्रॉड से रिलेटेड की इंटरनेशनल आपको जॉब कैसे क्रैक करनी है, वो रोड मैप अगर आपको कुछ चाहिए, front end, back end, full stack या मर्न मीन, जो भी आपको चाहिए वो यहाँ पे मिल जाएगा। ब्रॉडकास्ट देखना है, हमारे गेस्ट कौन कौन से हैं वो यहाँ पे अवेलेबल है गाइस। रिडक्स टूल किट है, रिडक्स राउटर वी सिक्स है हमारे पास में, सारा कुछ लेटेस्ट पढ़ाया हुआ है मैंने, हुक्स पढ़ाए हैं आपके रिएक्ट 18 के साथ में, ओके, लेटेस्ट वर्जन के साथ में मैंने, और रिएक्ट के प्रोजेक्ट्स भी दिए मैंने आपको, और साथ में JavaScript, advance JavaScript, portfolio, JavaScript basic, सारी चीजें कवर करिए, tips and tricks guys, Bootstrap, Bootstrap 5 के प्रोजेक्ट, रिस्पॉन्सिव, सारी चीजें आप देख रहे हैं यहाँ पे, सारी चीजें, ओके। तो ये सारी की सारी चीजें अवेलेबल है चैनल पे, फ्री ऑफ कॉस्ट है गाइस, जाके आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं मुद्दे की कि आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम आज क्या सीखने वाले हैं, ओके। तो अभी इसके अंदर हम करेंगे आपका, यहाँ पे अगर मैं आ जाऊं तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन रिएक्ट की चलती हुई दिख रही होगी, करेक्ट। तो आपने बैनर टाइटल से तो देख लिया होगा कि कौन सा क्वेश्चन है हमारा, बट अगर मैं आपको दिखाऊं एक बार और कि क्वेश्चन क्या होने वाला है, किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो चलते हैं यहाँ पे क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन क्या था। तो यहाँ पे जैसे कि आपको मेरी स्क्रीन पे यहाँ पे विजिबल हो रहा है क्वेश्चन गाइस, तो क्वेश्चन में सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा है आपका fetch data from an API and display it. It means कि हमें डेटा फैच करना है एपीआई से। काफी बिगिनर क्वेश्चन है, यस, बट ये सारे क्वेश्चन भी जब मैं इंटरव्यू में देखता हूँ या मैं खुद लेता हूँ तो कैंडिडेट्स, जितने भी न्यू कैंडिडेट्स होते हैं वो नहीं कर पाते हैं। दैट्स वाई मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना देनी चाहिए कि आपको हेल्प हो सके। एंड देन इसके बाद मैंने जो टास्क परफॉर्म करने के लिए बोला है प्रैक्टिकल के अंदर, वो मैंने यहाँ पे रखा है आपका fetch data from a public API. वो एपीआई कोई भी हो सकती है, बट मैंने एग्जाम्पल के लिए रखा है आपका जेसन प्लेस होल्डर को, एंड डिस्प्ले कराना है हमें यहाँ पे लिस्ट। अब वो लिस्ट आप वहां पे कमेंट्स की करा दें, यूजर्स की करा दें, जो भी करवा दें, राइट। उसके अंदर होनी क्या चाहिए चीजें, आप हैंडल करेंगे वहां पे लोडिंग स्टेट को और एरर स्टेट को, ओके, ये दोनों चीज वहां पे होनी चाहिए। अब इस टास्क के अंदर आपको इंटरव्यूअर क्या टेस्ट करना चाहता है, यहाँ पे वो टेस्ट करना चाहता है कि आपका फैच एपीआई का कॉन्सेप्ट क्लियर है या नहीं, यूज इफेक्ट आपको आता है या नहीं, स्टेट मैनेजमेंट आपको पता है कि नहीं, और ऊपर से कंडीशनल रेंडरिंग कैसे करी जाती है रिएक्ट के अंदर, ये चीजें आपको पता है या नहीं। इन सारी चीजों को वो इस एक टेस्ट के अंदर टेस्ट करेगा, जिसकी वजह से वो उसके बाद आपको सेकंड राउंड में भेजेगा। तो ये आप क्वेश्चन समझ गए कि आज का जो हम अभी करने वाले हैं वो कौन सी चीजें हैं। हमें बनाना है यहाँ पे, हमें बनाना है यहाँ पे आपका fetch data from an API and display. तो चलते हैं यहाँ पे सबसे पहले। तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन है हमारी, यहाँ पे मैंने रिएक्ट की एप्लीकेशन बना रखी है फ्रॉम स्क्रैच, जो कि आपने यहाँ पे देखी है अभी, ओके। और ये सारी चीजें कहाँ से फ्री ऑफ कोर्स मिलेगी, फ्री में डाउनलोड कैसे कर सकते हो, सारी चीजें आगे चल के अभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। उससे पहले यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे हमें सारी चीजें बनानी है, ओके। तो कैसे बनाएंगे, देखिए अप्रोच बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप वहां पे लाइव दे रहे होंगे, टास्क कर रहे होंगे, बेसिकली इंटरव्यू, लाइव इंटरव्यू दे रहे होंगे, तो उस टाइम पे आपके, आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करते हैं, आपका रिएक्ट ले लूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है, रिएक्ट ले लिया मैंने। देन इसके बाद में हमें यहाँ पे क्या-क्या चीजें चाहिए, यहाँ पे हमको use state and use effect चाहिए, ओके। ये दो चीजें चाहिए मेरे को यहाँ पे, मैं यहाँ पे रिएक्ट में से निकाल लूंगा, ये डन। देन इसके बाद में अब हमें स्टेट डिफाइन करनी होंगी तीन चीजों की, पहला डेटा, दूसरा लोडिंग, तीसरा एरर। ये तीन चीज क्यों? क्योंकि हमें जितनी भी चीजें अभी मिल रही हैं हमें, सपोज जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ डेटा एंड सेट डेटा, ठीक है, ये हो गया हमारा किसके लिए, यूज स्टेट के लिए, जिसमें हम डेटा रखेंगे, जो भी एपीआई का डेटा आएगा ना हमारे पास में, वो हम इसमें स्टोर करवा लेंगे अभी, ठीक है। कॉन्स्ट लेंगे सेकंड, इसमें क्या करेंगे हम आपका लोडिंग एंड सेट लोडिंग, ये देखो, ठीक है, यहाँ पे भी हमने रख लिया इसको। देन इसके बाद में अब आपका यहाँ पे आएगा लोडिंग के बाद में एरर, देन इसके बाद में सेट एरर, यहाँ पे आने के बाद में ये। अब आप देखेंगे मैंने तीनों में नल रखा है, नहीं, एक में हमें करना होगा ट्रू, ओके। ट्रू क्यों? क्योंकि हमें लोडिंग पहले दिखाना होगा, ओके। जितनी भी एपीआई की जो कॉल होगा, डेटा रिफ्रेश होके आएगा ब्राउजर पे, उस टाइम पे हमें लोडिंग सबसे पहले दिखाना है। देन अगर एपीआई सक्सेसफुल कॉल हो जाती है तो उसके बाद में डेटा आएगा, अगर वो सक्सेसफुल कॉल नहीं होती है तो एरर आएगा। ये तीन चीज हम यहाँ परफॉर्म करना चाहते हैं, ठीक है। अब ये तीन चीज परफॉर्म करने के लिए अब हमें कौन सा हैंडल बनाना पड़ेगा, राइट, जो एपीआई के लिए हमें चीजें चाहिए। तो यहाँ पे आप चलेंगे ब्राउजर पे एक बार, और ब्राउजर पे आने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ तो मैंने आपको यूट्यूब चैनल के बारे में बता दिया था, एंड ये भी मैं बता देता हूँ ब्राउजर पे कि हमारा जो GitHub का पेज है CODE4EDUCATION का, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने इसको ऑलरेडी रेपोस को रेडी कर दिया है। जो भी कोड यहाँ पे मैं कर रहा हूँ ये सारा कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ से आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं।
इसके बाद में जो भी अदर चीजें हैं आपको हमारी वेबसाइट से मिल जाएगा, यहाँ से डाउनलोड कर लेना गाइस, ओके। और आपको किसी भी इंटरव्यू से रिलेटेड या फिर कोई भी गाइडेंस चाहिए तो आप टॉप मेट पे CODE4EDUCATION में यहाँ पे अपनी बुकिंग कर सकते हैं। बहुत मिनिमल प्राइस रखा हुआ है मैंने आप सबके लिए, ठीक है। ये सारा कुछ पे करेंगे आप टॉप मेट को, ओके, और यहाँ बुकिंग करिए और मैं आपके लिए गाइडेंस अवेलेबल करवा दूंगा वन टू वन अपने साइड से, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम यहाँ पे जेसन प्लेस होल्डर है ये हमारा। यहाँ पे अभी हम क्या करना चाहते हैं, हम यहाँ पे करना चाहते हैं आपका कमेंट्स, मानिए आपको कमेंट्स शो करने हैं या फिर आपको यूजर्स करने हैं या पोस्ट करने हैं, ओके। तो आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे पोस्ट पे तो देखिए इतनी सारी पोस्ट अभी हमारे पास में अवेलेबल है, ओके, दिख रही है आपको। अब यही यूआरएल आपको कहाँ यूज करना होगा, अब ये यूआरएल हमें यूज करना होगा हमें कोड के अंदर। कैसे, देखिए सबसे पहले हम आएंगे यहाँ पे यूज इफेक्ट, इस यूज इफेक्ट के अंदर एरो फंक्शन, ठीक है, एरो फंक्शन मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। इसके बाद में आपको पता है कि जब भी मैंने यूज इफेक्ट पढ़ाया है आपको जब रिएक्ट के कोर्स में, तो मैंने वहां पे बताया डिपेंडेंसी लगती है यहाँ पे, तो डिपेंडेंसी अभी यहाँ पे हम कुछ भी नहीं दे रहे हैं, खाली रखेंगे हम, ओके। देन इसके बाद में फैच डेटा एंड देन इसके बाद में असिंक्रोनस कॉल करवाएंगे हम इसको, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूं, अगर सेम इतना भी अगर आपने वहां पे बता दिया आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा पहले राउंड का, ओके। देन इसके बाद है आपका ट्राई, ट्राई के अंदर आप क्या करेंगे हम यहाँ पे सबसे पहले आपका सेट लोडिंग, जैसे मैंने आपको बताया कि सेट लोडिंग क्या होना चाहिए, बाय डिफॉल्ट तो ट्रू है ही, वैसे भी यहाँ पे हम ट्रू कर देते हैं। ट्राई कैच क्यों, ट्राई कैच आपको पता है मेथड मैंने आपको पढ़ाया है, जावा जावास्क्रिप्ट के अंदर भी पढ़ा रखा है, रिएक्ट के अंदर भी पढ़ा रखा है मैंने, कि हम यहाँ पे हम पहले ही पता लगा लेते हैं कॉल्स को, ओके। तो इसके बाद है हमारा यहाँ पे आपका कॉन्स्ट, कॉन्स्ट के बाद में हमें जो भी रिस्पॉन्स मिलेगा वो चाहिए हमें, ठीक है, ओके रिस्पॉन्स। देन इसके बाद में असिंक्रोनस है तो अवेट आएगा यहाँ पे। देन फेच मेथड जो रिएक्ट के अंदर हमें मिलता है, क्योंकि मैं कोई भी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी यूज नहीं कर रहा हूँ और ये मेथड हमें जावास्क्रिप्ट के अंदर मिलता है, ओके, वही चीज हम यहाँ पे कर पा रहे हैं। देन इसके बाद में इसके अंदर हमें यूआरएल पेस्ट कर देना है जो भी हम अभी ऊपर से लेके आए हैं, ओके। ये चीज कर ली अभी हमने। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, अब इसके बाद में हमें चाहिए अब यहाँ पे रिस्पॉन्स इसका, ओके। इफ सपोज यहाँ पे एपीआई तो हमने यहाँ पे डिक्लेयर कर दी, करेक्ट, नॉट, ठीक है, रिस्पॉन्स इज ओके, अगर रिस्पॉन्स ओके नहीं है क्या करना चाहिए उस टाइम पे, एरर थ्रो करना चाहिए, करेक्ट। और एरर में भी क्या आएगा आपका कि नेटवर्क प्लस रिस्पॉन्स, ठीक है, वाज नॉट ओके। इतनी चीज आपकी डन है, ये हम थ्रो करवा देंगे एरर के केस में। इसके बाद में नेक्स्ट अब क्या, आप यहां लिखेंगे कॉन्स्ट, आप रिजल्ट बनाएंगे एक और अवेट, ठीक है, इसमें से हमें जेसन, ठीक है, यहाँ पे हमें जेसन मिल रहा है और इस जेसन को जो भी हमें गेट करेंगे डेटा को हम कहां सेट कराएंगे, अपने सेट डेटा वाले यहाँ पे इस स्टेट के अंदर। तो यहाँ पे हमें क्या पास करना होगा, यहाँ पे हमें पास करना होगा रिजल्ट, ठीक है। ये देखिए ओके, इतनी चीज समझ गए आप कि ट्राई के अंदर हमने क्या-क्या चीजें रखी हैं। देन इसके बाद में आप क्या, आप यहाँ बनाएंगे आप कैच के लिए। ओके, कैच में आप क्या करेंगे, एरर, हमें एरर के लिए बनाना है ना हमें, तो यहाँ पे हम बना रहे हैं इसको कुछ इस तरीके से। देन सेट एरर, एरर में क्या करोगे आप, एरर हमें पैरामीटर मिल ही रहा है, उसके अंदर से जो भी मैसेज आ रहा है, ठीक है, एरर का, वो हम यहाँ पे रख लेंगे। देखिए यहाँ पे हमने इसको कुछ इस तरीके से पास कर देंगे। देन इसके अंदर मिलता है आपको फाइनल, करेक्ट। तो यहाँ पे जब सब कुछ स्टेटमेंट चल जाती है, देन फाइनल में हम क्या करेंगे, अपने लोडिंग, जो लोडिंग वाला पार्ट है वहां पे उसको कर देंगे फॉल्स। ओके, अब इतनी चीज डन, इतनी चीज डन होने के बाद में आप देखेंगे असाइन हमने यहाँ पे सेट तो कर दिया, बट अभी यहाँ पे चीजें चल नहीं रही है, करेक्ट। चलेंगी कैसे, चलाएंगे कैसे इसको, तो यहाँ पे आने के बाद में आपको क्या करना है, फेच डेटा, जो अभी फंक्शन मैंने ऊपर बनाया उसको कुछ इस तरीके से कॉल करवा देंगे। ओके, अब कॉल करवाने के बाद में आपको कैसे पता लगेगा हाँ भाई ये सक्सेसफुल चल भी रहा है या नहीं चल रहा है, तो उस केस में हम करते हैं यहाँ पे सबसे पहले कंसोल, और कंसोल में हम रखते हैं डेटा, ठीक है, और यहाँ प्रिंट करवा लेते हैं आपका डेटा, ठीक है। इतनी चीज डन है। अभी नीचे जितने भी एरर आ रहे हैं वो चले जाएंगे ईएसलिंट के। ओके, यहाँ पे मैंने क्या करा, आप एक बार फिर समझिए। सबसे पहले तीन स्टेट डिक्लेयर करिए मैंने, ठीक है। लोडिंग हमने, हमने सब में सेट करवा दिया, like set data, set loading, set error. Okay, अभी जस्ट हमने कंसोल यहाँ पे कराया डेटा को, हम देखना चाहते हैं हमारा एपीआई कॉल हुआ भी है या नहीं। ओके, तो चलेंगे ब्राउजर पे, यहाँ पे ब्राउजर पे आने के बाद यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे तो कुछ नहीं दिखेगा, करेंगे इंस्पेक्ट। इंस्पेक्ट करने के बाद में चलते हैं यहाँ पे साइड में कंसोल, कंसोल में आने के बाद देखेंगे तो देखिए दिख रहा है आपको। एक बार मैं और रिफ्रेश कर दूं अगर, तो रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए 100 एंट्रीज हमारे पास में आ गई है। इट मींस कि जो एपीआई कॉल का मेथड हमने अभी बनाया फैच करने का, वो सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। अगर वर्क नहीं करेगा तो क्या आएगा वो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। बॉडी हो गया, आईडी हो गया, टाइटल हो गया, यूजर आईडी हो गया, ये सारी चीजें अभी हमें मिल रही है। अब इसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, अगर यहाँ पे हमें एरर मिलता है, सपोज उसकी मानिए कि मेरे को लोडिंग दिखाना है पहले, करेक्ट, तो लोडिंग कैसे दिखाएंगे आप, सबसे पहले मैं क्या करता हूं, यहीं पे इफ लोडिंग पहले चेक कर लेंगे हम, रिटर्न क्या करवाएंगे हम यहाँ पे आपका रिटर्न करवा लेंगे, ठीक है। रिटर्न के अंदर आपका पी आ जाएगा, क्लास नेम, एक मैंने क्लास बना रखी है ऐप डॉट सी एस एस के अंदर, अभी मैं आपको दिखाता हूँ लोडिंग करके, जिसकी वजह से थोड़ा बड़ा दिखेगा ये। ओके, लोडिंग और 3 डॉट्स यहाँ पे मैंने इसको रख दिया कुछ इस तरीके से, ये देखिए। ओके, यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। यहाँ पे ऐप डॉट सी एस एस के अंदर चलेंगे ना आप, तो यहाँ पे मैंने देखिए दो चीजें रखी हुई है, राइट। यहाँ पे आपका लोडिंग हो गया, एरर हो गया। इस सीएसएस की वजह से थोड़ा सा वो बड़ा दिखेगा, स्टाइलिंग नहीं करेगा, क्योंकि स्टाइलिंग के लिए आपको पता है मैंने ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स बता रखे हैं आपको, बट यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से ये चीजें चलती हुई दिखेंगी। एक ये हो गया। दूसरा यहाँ पे हम क्या करेंगे, इफ एरर है, ठीक है, ये भी टेस्ट करेंगे। तो यहीं से रिटर्न पी में class name error, okay error हो गया यहाँ पे आपका, इस एरर के अंदर एरर आ जाएगा प्लस, और ये एरर आएगा कौन सा, जो अभी हमने उसमें कॉन्स्ट में रखा है उसके, ठीक है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे तीनों चीजों के लिए मैंने यहाँ पे बना लिया है, अभी प्रिंट नहीं करवाया डेटा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ ब्राउजर पे चलते हैं, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए लोडिंग आया था, चला गया। अब आप सोचेंगे लोडिंग रुकेगा कैसे, राइट, लोडिंग को देखना है मेरे को तो कंटिन्यूअसली। तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि मानिए कि मेरे पास में अभी यहाँ पे है ही नहीं, मानिए मैंने पोस्ट रखा ही नहीं है, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, सेव करता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे एरर आ गया। क्यों? क्योंकि इनवैलिड यूआरएल आ गया वहां पे, और जब इनवैलिड यूआरएल आया वहां पे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि वो एरर थ्रो कर रहा है, वो एरर के केस में यहाँ पे एरर हमारा वर्क कर रहा है प्रॉपरली, अच्छे तरीके से, करेक्ट। और यहाँ पे लोडिंग अगर हमें देखना है तो मानिए हम यहाँ पे चलते हैं वापस जेसन प्लेस होल्डर के उस पे, यहाँ पे आप देखेंगे अलग-अलग है, फोटोज हैं, टू डूज है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे जस्ट लास्ट में जहाँ पे मैंने पोस्ट लिखा हुआ है ना, यहाँ मैं कर देता हूँ आपका फोटोज, करता हूँ मैं सेव। सेव करने के बाद यहाँ पे आते हैं रिएक्ट के एप्लीकेशन पे, रिफ्रेश करता हूँ मैं। रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लोड हो रहा है डेटा, बट यहाँ पे प्रिंट नहीं हो रहा, तो इसलिए अभी वो लोडिंग दिख नहीं रहा उस तरीके से। तो अब क्या करते हैं, मानिए वापस से इसको कर देते हैं वही जो अभी हमें चाहिए। मैं पोस्ट दिखा रहा हूं अभी कि जिससे कम से कम लोड में हमारा काम हो सके, ओके। इसके बाद में नेक्स्ट ये डिव है हमारे पास में, डिव के बाद में मानिए मेरे पास में यहाँ पे यूएल है, इस यूएल के बाद में कंडीशन यही है वो जो लास्ट उसमें आप बोला है वहां पे कि कंडीशन के हिसाब से प्रिंट करवा के दिखाना है हमें डेटा। सबसे पहले मैप, मैप के अंदर मानिए कि एक पैरामीटर ले लिया मैंने आइटम का, ठीक है, एंड देन आपका एरो, इसके बाद में कुछ इस तरीके से। देन इसके बाद में आपका एल आई है, एल आई पे मैं क्या करता हूँ, की, की क्यों पास करते हैं आपको पता होगा अगर आपने रिएक्ट पढ़ा है तो। देन यहाँ से आईडी जो मिल रही है हमें डायनेमिक, वो हम रख लेंगे, ठीक है। एंड देन इसके अंदर, इसके अंदर हम आइटम डॉट मैं टाइटल रख लेता हूं बस अभी, अभी के लिए, ठीक है। बाकी एक्स्ट्रा जो भी है वो हमें प्रिंट नहीं करवाना अभी, हम बस यही प्रिंट करवा के छोड़ देंगे, ओके। इसके बाद में ओके, यहाँ पे आपका पैराथेंथिस आएगा, ये नहीं आएगा, ये देखिए, ठीक है। सेव करा मैंने, सेव करने के बाद चलेंगे वापस, वापस आने के बाद देखेंगे तो देखिए सारा का सारा डेटा जो भी हमारे को अभी मिल रहा था हमारे यहाँ पे, वो सारी चीजें अभी हमारे पास में यहाँ पे विजिबल हो भी रही है। अब आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लोडिंग आपको दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे आपको करके दिखाता हूँ कि दोबारा से कि अगर मैंने यहाँ पे लिखा आपका फोटोज तो कितना टाइम लगेगा हमें। करेंगे सेव, सेव करने के बाद चलेंगे रिफ्रेश, रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे तो देखिए दिख रहा है आपको, तो ये लोडिंग आपको बड़ा बड़ा दिख रहा है। अब लोडिंग वाली स्टेट भी डन हो गई आपकी, जो कि इंटरव्यूअर ने कहा आपसे। एरर कैसे दिखेगा, तो एरर में सिंपल है, आपको वो यूआरएल में कुछ भी गलत यूआरएल पेस्ट, पेस्ट कर देना है। देन उसके बाद में सबसे पहले कुछ इस तरीके से दिखेगा और देखिए यहाँ पे आपका एरर आ रहा है। तो ये भी केस आपका वर्किंग है और जो डिस्प्ले हो रहा है वो तो परफेक्ट हो ही रहा है आपका। तो ये है आपका इस इंटरव्यू के क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट गाइस, कि किस तरीके से आपको फैच करके तीनों चीजें, तीनों स्टेट जो डेटा की है, लोडिंग की है, एरर की है, ये सारी चीजें आपको दिखा के करना है। वो सारी चीजें मैंने यहाँ पे आपको करके दिखाया है। इसके बाद भी कोई डाउट होता है या कोई भी इंटरव्यू का अदर क्वेश्चंस हैं तो कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें गाइस। एंड गाइस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करें, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड गाइस सारे के सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, जाएं, फ्री में यूज कर सकते हैं आप। आप सबके लिए ये सारी चीजें यहाँ पे अगर आपको बुक करने से रिलेटेड जो भी मैंने चीजें बता रखी हैं वो कर सकते हैं आप। और भी किसी चीज से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप डाउट भी फील फ्री पूछ सकते हैं अपना। तो चलिए मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो में गाइस, जब तक के लिए till then bye bye guys.